हम अपने भविष्य को खुद से नहीं बदल सकते, हम अपने भविष्य को खुद से नहीं बदल सकते, पर हम अपनी आदतों को खुद से बदल सकते हैं और यही बदला हुआ आदत आपको अपना भविष्य बदल देगा। तो आप अपनी आदतों को बदले और एक गोल बनाएं और उस गोल को अचीव करने के लिए आप कड़ी मेहनत करें। सो हेलो फ्रेंड्स, DCA और ADCA कोर्स के सीरीज नंबर 12 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त डीके वर्मा। सो फ्रेंड्स, आज की इस सीरीज के अंदर हम लोग सीखेंगे कि हैडफ़ोन क्या होता है, है ना, और सीखेंगे कि UPS क्या होता है, और सीखेंगे कि CPU क्या होता है, और CPU के अंदर कई सारे पार्ट्स होते हैं जैसे कि SMPS, motherboard, RAM, ROM, hard disk, है ना। यानी कि CPU के अंदर जितने भी पार्ट्स होते हैं उन सारे पार्ट्स के बारे में हम लोग बारी-बारी से अध्ययन करेंगे और जो मैं पढ़ाऊंगा उसका नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। आपको डिस्क्रिप्शन में इस नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर शो कर रहा है, वहां से भी कांटेक्ट करके आप इस नोट्स को PDF फाइल में ले सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश और बोथ लैंग्वेज में।
इस नोट्स के अंदर सारा चीज़ क्लियर किया गया है, तो इस नोट्स को अगर आप डाउनलोड करेंगे तो पढ़ने में आपको और भी मज़ा आएगा, क्योंकि आप पढ़ भी रहे हैं उसी नोट्स से। तो देखिए, स्पीकर क्या होता है। स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस होता है। आउटपुट का मतलब जिसके जरिए इंफॉर्मेशन हम लेते हैं, देते नहीं लेते हैं, ठीक है। जिसको कंप्यूटर में गाने सुनने, वीडियो देखने या अन्य कई मतलब अन्य चीज़ों के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसकी साउंड को सुनने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, यानी कि आउटपुट साउंड के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। इसको CPU से कनेक्ट किया जाता है, बस, और कुछ नहीं है। उसके बाद है हैडफ़ोन क्या है। हैडफ़ोन भी एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है जिसमें कि लेफ्ट और राइट की तरफ छोटे-छोटे स्पीकर लगे होते हैं, ठीक है। जब हम लोग इसे अपने CPU से कनेक्ट करते हैं तो कंप्यूटर का आउटपुट साउंड इस हेडफोन से आने लगता है, जिसके जरिए हम कानों में लगाकर सुनते हैं। यानी कि जो ये हेडफोन है वो एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। इसको हम लोग CPU में लगाते हैं तो जो होता है CPU से इसमें कनेक्ट होता है और हेडफोन के जरिए हम लोग इससे आवाज़ सुन सकते हैं। ये कोई बड़ी चीज़ था नहीं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट में है आपका UPS क्या होता है, ठीक है। UPS क्या होता है, तो देखिए ये ध्यान से देखिए, क्योंकि हेडफोन क्या होता है वो सब सबको पता है, लेकिन UPS ध्यान से समझिए, ठीक है।
UPS का पूरा नाम देख लीजिए, UPS का पूरा नाम आपको बहुत जगह पूछा जाता है, ठीक है, बहुत जगह पूछा जाएगा। आपको UPS का पूरा नाम याद कर लेना है, यहाँ पर फुल फॉर्म आपको लिखा गया है, ठीक है। अब जो UPS होता है वो मेन पावर बंद होने पर काम करता है। जैसे मान लीजिए हम कंप्यूटर चला रहे हैं, ठीक है, और बाई चांस क्या होता है कि आपके पास जो मतलब आपके घर में जो लाइट है वो अगर ऑटोमेटिक चली जाएगी तो ऐसे में क्या होगा, आपका कंप्यूटर ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। और जब ऑटोमेटिक आपका कंप्यूटर जब बंद हो जाएगा तो ऐसे में करप्ट हो जाता है, ठीक है। अगर बार बार ऐसे होता जाएगा, आपका कंप्यूटर डायरेक्ट बंद होता जाएगा, तो ऐसे में कई सारे सॉफ्टवेयर करप्ट कर जाते हैं और जो आपका कंप्यूटर होगा वो बार बार रिकवरिंग करेगा और कुछ टाइम लेगा। इससे प्रॉब्लम्स होता है कि आप जो भी काम करते हैं वो डाटा करप्ट हो जाता है, है ना, डाटा अधूरा रह जाता है और सेव नहीं होता है। तो इसके लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि लाइट लाइट चली जाए और उस तब भी लाइट चल जाने के बाद भी ये दस बीस मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट ये बैकअप देता है। ये डिपेंड करता है आपके UPS पर, ठीक है। यानी कि एक्चुअल में इसका प्रयोग पर्सनल कंप्यूटर में किया जाता है, मतलब पर्सनल का मतलब जो हम लोग रखते हैं वो, ठीक है। क्योंकि जब मेन लाइट चली जाती है तो ऐसे में हमारा कंप्यूटर डायरेक्ट बंद हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा मतलब जो बताया वही चीज़ है, ठीक है, टोटल चीज़ वही है जो मैंने आपको यहाँ से बताया, ठीक है। मतलब कि डाटा करप्ट ना हो जाए इसके लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। लाइट भी चली जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और बैकअप की बात किया जाए तो वो डिपेंड करता है आपके UPS पर, है ना। जैसा आप UPS बाई करेंगे वैसा बैकअप रहेगा आपके UPS में, मतलब आप इसका इस्तेमाल समझ गए होंगे, ठीक है। आगे आपके पास है CPU क्या है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। CPU क्या है? CPU का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जिसका हिंदी मतलब क्या होता है, केंद्रीय प्रचालन तंत्र, ओके, जिसे कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। मतलब CPU को कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है, क्योंकि क्योंकि यही ऐसा मतलब ए, निर, सभी निर्देशों को ये प्रोसेस करता है, ठीक है। CPU जो होता है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट तो होता ही है, बट ये सब सारे निर्देशों निर्देशों को यही प्रोसेस करता है। कब क्या करना है, कैसे आउटपुट देना है, सारा प्रोसेस CPU ही करता है, ठीक है। यानी आप ध्यान से देखिए, यूजर के द्वारा दिए गए इनपुट निर्देशों को रिसीव करता है और उसके आधार पर सभी सॉफ्टवेयर को चलाता है। यानी कि जो CPU क्या करता है, आप जो इनपुट देंगे उसको वो रिसीव करेगा, ठीक है, और रिसीव करने के बाद सभी सॉफ्टवेयर को चलाता है। जैसे आप टैली चलाते हैं या एमएस ऑफिस चलाते हैं तो वो सॉफ्टवेयर को रन करता है और उसके बाद हमें आउटपुट के रूप में रिजल्ट देता है जो कि मॉनिटर पर हम हम लोगों को दिखाया जाता है, ठीक है।
अब CPU में कई भाग होते हैं। CPU देखिए यहाँ पे बताया गया आपको, पूरा यहाँ पे डिनोट किया गया है CPU में किसको क्या बोला जाता है, सारा चीज़ यहाँ दिया गया है। इस नोट्स में सारा चीज़ आपको मिल जाएगा, है ना, कि किसको क्या बोलते हैं। वो तो मैं आपको बता ही रहा हूँ कि किसको क्या बोलते हैं, बट इस नोट्स में आपको पूरा दिया गया है, फिगर के अनुसार आपको यहाँ पर समझाया गया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक CPU के अंदर कितने सारे पोर्ट होते हैं। CPU के पीछे भाग में, पिछले भाग में आपको इस तरह से, इस तरह के पोर्ट दिखेंगे, ठीक है, ठीक है। तो CPU में देख लीजिए क्या क्या होता है, मदरबोर्ड, पावर सप्लाई, है ना, floppy disk, hard disk, RAM, ROM, है ना, प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, ये सब कई चीज़ें होते हैं CPU के अंदर। तो सारे चीज़ों के बारे में हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, इतना समझ में आपको आ गया होगा, है ना, कोई प्रॉब्लम सबको नहीं होगा, ठीक है। कि मोडेम क्या, सॉरी स्पीकर क्या होता है पता है, सारा चीज़ आप याद कर लें इस नोट्स के जरिए, ठीक है। और यहाँ पर जो दिया गया है इसको आपको क्या कर लेना है, आपको स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको रिमेंबर कर लीजिए, क्योंकि ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा कि एक बिट बराबर कितना होता है बाइनरी, मतलब यहाँ पे दिखाया गया कि आठ बिट्स बराबर वन बाइट, है ना, दस चौबीस बाइट्स बराबर एक किलो बाइट्स, तो आपको ये रिमेंबर कर लेना है, ठीक है। इस चीज़ को आपको रिमेंबर करके रखना है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं कि यहाँ पर तो देखिए ऊपर में हम लोग क्या था, मेमोरी के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, क्योंकि CPU के अंदर मेमोरी भी तो होता है। CPU के अंदर जो मेमोरी होता है उसका डेफिनेशन क्या हुआ देख लीजिए यहाँ पे। मेमोरी कंप्यूटर का वह भाग होता है जिसमें कि सभी डेटा और प्रोग्राम्स को स्टोर किया जाता है, यानी मेमोरी के अंदर ही हम लोग सभी डेटा को स्टोर करके रखते हैं, जमा करके रखते हैं। अगर मेमोरी नहीं होता तो हमारा कंप्यूटर कोई भी डेटा या प्रोग्राम्स को तुरंत नष्ट कर देता, मतलब अपने ऑटोमेटिक वो क्या होगा, नष्ट हो जाएगा और हम उसको दोबारा एक्सेस नहीं कर पाएंगे, दोबारा उसको हम लोग खोल नहीं पाएंगे, इसलिए मेमोरी का इस्तेमाल किया जाता है। अब जो मेमोरी होता है वो कई तरह के होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेमोरी के प्रकार। सबसे पहले जो होता है वो होता है प्राइमरी मेमोरी, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्राथमिक मेमोरी। ओके, प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहते हैं क्योंकि इसके अंदर सभी प्रोग्राम्स तथा इनपुट आउटपुट डेटा अस्थायी रूप से कुछ देर के लिए सेव रहता है, ठीक है। ध्यान से समझिए, प्राइमरी मेमोरी को हम लोग मेन मेमोरी कहते हैं और ये जो मेमोरी होता है वो सभी प्रोग्राम्स को इनपुट और आउटपुट डेटा जितना भी होता है उसको अस्थाई, ठीक है, अस्थाई नहीं सॉरी अस्थाई, ठीक है, अस्थाई रूप से कुछ देर के लिए ही सेव करता है। और जैसे ही आपका कंप्यूटर बंद हो जाता है तो वो प्रोग्राम्स भी बंद हो जाता है जिसमें आप काम कर रहे होते हैं और वो डेटा समाप्त हो जाता है। यानी कि जो प्राइमरी मेमोरी यहाँ पे बताया गया है, अगर आप कुछ भी करते हैं और आपका कंप्यूटर बंद हो जाता है तो वो क्या होता है, डेटा समाप्त हो जाता है। अब प्राइमरी मेमोरी के भी प्रकार होते हैं, ठीक है, प्राइमरी मेमोरी के भी प्रकार होते हैं, आप ध्यान से समझिए। प्राइमरी मेमोरी में जो भी डेटा स्टोर होता है वो अगर आपका कंप्यूटर बंद हो जाएगा तो वो करप्ट हो जाएगा, डेटा समाप्त हो जाता है। अब इसका उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर है RAM, जिसका पूरा नाम होता है रीड एक्सेस मेमोरी, ठीक है। RAM अस्थायी मेमोरी है, मतलब कि अस्थायी का मतलब होता है एक ऐसा मेमोरी जिसमें कोई भी डेटा सेव नहीं होता है, है ना, कोई भी डेटा सेव नहीं होता, बल्कि कुछ देर के लिए सेव होता है, बट हमेशा के लिए सेव नहीं होता है। जिस तरह से हम लोग क्या करते हैं, इंटरनल मेमोरी में या हार्ड डिस्क में हम लोग किसी भी चीज़ को वो रखते हैं, मेमोरी कार्ड में, एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड में हम लोग कुछ रखते हैं, तो वो डेटा क्रैक नहीं होता है, वो वहीं के वहीं रहता है। लेकिन RAM में कुछ देर के लिए होता है, बाकी वो ऑटोमेटिक हट जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्योंकि जब हम कंप्यूटर में कोई भी डेटा या प्रोग्राम्स को, ठीक है, इनपुट देते हैं, प्रोग्राम्स को इनपुट करते हैं, तो ये कुछ समय के लिए डेटा को सेव रखता है, और जैसे ही बिजली चली जाती है या कंप्यूटर बंद हो जाता है तो वो डेटा नष्ट हो जाता है। बस यही RAM का है प्रॉब्लम्स, ठीक है, क्योंकि रेड RAM जो है वो रीड करता है, ना कि आपको किसी भी चीज़ को स्टोर करके रखता है, सिर्फ रीड करता है, है ना। जब हम किसी भी डेटा को कंप्यूटर में इनपुट करते हैं तो वो डेटा सबसे पहले RAM में जाता है, है ना, और उसके बाद CPU में, ठीक है, उसके बाद CPU अपनी आवश्यकता के अनुसार वहां से प्राप्त करता है, इसलिए इसे अस्थायी मेमोरी कहते हैं, है ना। जितनी ज़्यादा क्षमता वाली RAM आपके कंप्यूटर में होगा उतनी फास्ट आपका कंप्यूटर वर्क करेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा उसके उसको रीड करने की पावर मिलेगा उतना ज़्यादा फास्ट होता है। अब ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ RAM पर डिपेंड करता है, RAM भी मतलब RAM के अलावा भी कई चीज़ें होते हैं, लेकिन मतलब RAM भी अगर मजबूत होगा, मतलब ज़्यादा पावर उसका होता होगा तो काफ़ी स्पीड चलेगा, ठीक है। उसके बाद अगला भाग है ROM, जिसका नाम होता है रीड ओनली मेमोरी। इसके नाम से समझ में आ रहा होगा आपको कि ना ये मेमोरी है, ठीक है, ये मेमोरी ही है, ऐसा बात नहीं है, जिसका इस्तेमाल किसी भी डेटा को रीड यानी पढ़ने के लिए किया जाता है, है ना। ये अस्थाई मेमोरी होता है, इसलिए जब बिजली चली जाती है या प्रोग्राम्स बंद हो जाता है, ठीक है ना, जिस पर हम काम करते हैं, तो ये जो ये क्या करता है, अस्थाई रूप से सभी डेटा को सुरक्षित रखता है। यानी कि ROM के जरिए जितना भी डेटा हम लोग काम करते हैं, जिस डेटा पर काम करते रहते हैं, अगर लाइट चली गई, कंप्यूटर बंद हो गया, तो वो स्टोर करके रखता है, लेकिन RAM स्टोर करके नहीं रखता है, बिकॉज वो आपको अलग चीज़ है, ठीक है। तो ये स्टोर करके रखता है। एग्जाम्पल में आपको यहाँ दिया गया, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट कर ले, याद कर ले, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा, या फिर नोट्स डाउनलोड कर ले। अब उसके बाद आता है सेकेंडरी मेमोरी, है ना। सेकेंडरी मेमोरी को बाहर मेमोरी भी कहा जाता है, मतलब बाहर का मेमोरी, क्योंकि CPU, CPU के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं। मतलब ये जो सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है, यहाँ पे बताया जा रहा है CPU इसके अंदर स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हो गया है, इसके अंदर कोई भी डेटा को, प्रोग्राम्स को कभी नष्ट नहीं होता है, ठीक है। इसके अंदर जो भी डेटा आप रखेंगे वो कभी नष्ट नहीं होगा। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आप डेटा को सेव रख सकते हैं, मतलब इसकी जो स्टोरेज जो क्षमता होती है, स्टोर करने की जो एबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ों को आप इसमें सेव करके रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे हार्ड डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, मेमोरी डिस्क, पेन ड्राइव, ये जितने भी मेमोरी हैं वो सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। ये सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आते हैं। सेकेंडरी मेमोरी में जो भी डेटा रहता है वो नष्ट नहीं होता है, ओके। अब सेकेंडरी मेमोरी में कई एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिखाए गए थे, है ना। यहाँ पे hard disk, floppy disk, CD, तो सारे चीज़ों के बारे में हम लोग अब हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे। सबसे पहले आपके पास आता है हार्ड डिस्क, ठीक है। क्या आता है? Hard disk. हार्ड डिस्क एक, एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। हार्ड डिस्क एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है जिसका इस्तेमाल कंप्यूटर में सभी डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है, ठीक है। यानी कोई भी सॉन्ग रखना है, कोई भी वीडियोस रखना है तो आप हार्ड डिस्क में स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो क्षमता होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा होता है, है ना। और ये जो डेटा है आप कुछ भी सेव करके रखेंगे तो ये परमानेंटली स्टोर हो जाएगा। आप कभी भी इसको ओपन करके देख सकते हैं, आप जो आपने इसमें डाल कर रखा है वो आप कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। बात समझ गए। अब यहाँ पे नोट में दिखाया गया है, वो आप देख लीजिए। हार्ड डिस्क की जो एबिलिटी होती है वो कई तरह के होते हैं, वो आपके कीमत, आपकी कंपनी पर डिपेंड करता है। अस्सी जीबी का भी होगा, एक सौ साठ जीबी का भी होता है, तीन सौ बीस जीबी का भी होता है, चार सौ अस्सी जीबी का भी होता है, है ना। तो आवश्यकता के अनुसार लोग इसको खरीदते हैं, ओके। यानी हार्ड डिस्क आपको सेकेंडरी मेमोरी है जो कि सभी चीज़ों को स्टोर करके परमानेंटली के लिए रखता है। उसके बाद होता है फ्लॉपी डिस्क, है ना। ये एक एक्सटर्नल मेमोरी डिस्क होती है, है ना। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे उदाहरण दिया गया है चित्र में। ये एक एक्सटर्नल मतलब बाहरी वाला मेमोरी, ठीक है, जिसमें आप बहुत ही कम मात्रा में डेटा को रख सकते हैं। ज़्यादा तो आप नहीं रख सकते हैं, लेकिन बहुत कम रख सकते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए, पहले के ज़माने में सीडी, है ना, सीडी का इस्तेमाल होता था, पेन ड्राइव एवं अन्य एक्सटर्नल ड्राइव को देखो, ध्यान से समझिए थोड़ा सा। यहाँ पे पहले लोग सीडी का इस्तेमाल करते थे, ठीक है, सीडी। लेकिन अब क्या हो गया, पेन ड्राइव जब आ गया, है ना, पेन ड्राइव आ गया और ये क्या बोलते हैं उसको, एक्सटर्नल मेमोरी जो छोटे छोटे होते हैं चिप्स वगैरह, वो आ गया तो वो हट गया। सीडी का वैल्यूज क्या होगा, वो हट गया, सीडी का वैल्यूज भी हट गया और ये जो फ्लॉपी डिस्क है वो भी हट गया। सीडी अभी भी कब चलता है बट उतना नहीं चलता है, अब ज़्यादा पेन ड्राइव वगैरह चलता है, है ना। तो यहाँ पे सीडी तो चल रहा है बट फ्लॉपी डिस्क ध्यान से देखिएगा, फ्लॉपी डिस्क के अंदर एक गोलाकार चुंबकीय प्लेट होता है, यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे, है ना, जिसमें कि सभी डेटा स्टोर होता है, वहां से ही ये रीड करता है, है ना। यहाँ पे जो फ्लॉपी डिस्क है, इस डिस्क का इस्तेमाल आजकल बहुत कम होता है, है ना। यहाँ पे आप देख लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं है, आप इस उदाहरण से भी, इस चित्र से समझ सकते हैं, कोई भी टेंशन नहीं है। अब नेक्स्ट में जो है आपका मेमोरी, वो है सीडी, है ना, सीडी।
जिसको हम लोग बोलते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क। ये भी एक एक्सटर्नल डिस्क होती है, इसके अंदर भी कई तरह के डेटा को हम लोग रख सकते हैं और ध्यान दीजिए उसे देखा भी जा सकता है और रीड, देखा या रीड वही हुआ, ठीक है, उसको हम रीड भी कर सकते हैं। इसके अंदर आप कई तरह के चीज़ों को स्टोर करके रख सकते हैं, है ना, फिल्म, वीडियो, सॉन्ग इत्यादि चीज़ों को रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन सीडी का देखिए, ध्यान से देखिए, सीडी और यहाँ पे देखिए ये फ्लॉपी डिस्क काफ़ी कम यूज़ होता है आजकल, है ना, काफ़ी कम होता है। सीडी तो यूज़ होता है थोड़ा बहुत, जो सॉफ्टवेयर जब हम लोग बाई करते हैं तो सीडी में ही सॉफ्टवेयर दिया जाता है, बट ये भी ज़्यादा नहीं होता है। अब आया आपको मेमोरी डिस्क, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सैंडिस्क का मेमोरी है जो आजकल सभी लोग यूज़ करते हैं। ये एक तरह का भी एक्सटर्नल लिंक डिस्क होता है। एक्सटर्नल का मतलब बाहरी वाला, जिसमें भी हम कई तरह की चीज़ों को स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है, ये इसमें भी हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं, ओके। अगला आता है आपके पास डीवीडी, है ना, डिजिटल वीडियो डिस्क। ये भी एक तरह का एक्सटर्नल डिस्क होता है जो कि कॉम्पैक्ट डिस्क के जैसा ही देखने में लगता है और काम लगभग दोनों समान करता है, ठीक है, दोनों दोनों यूज सेम होता है। इसमें भी आप जो है ना से डाटा को सेव करके रख सकते हैं, थोड़ा इसमें ज़्यादा मात्रा में आप सेव करके रख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये जो है ना डीवीडी हो गया, है ना, ये सब बड़े बड़े चीज़ें हैं, जैसे ये सब कम इस्तेमाल होता है, जैसे कि मेमोरी डिस्क इस्तेमाल ज़्यादा होता है और फिर पेन ड्राइव ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इन चीज़ों को ज़्यादा आजकल लोग यूज़ करता है, है ना। तो आप समझ गए होंगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं हुआ।